नेक्स्ट टॉपिक है harmonic distortion in power amplifiers. Harmonic distortion का दूसरा नाम है एम्पलीट्यूड डिस्टॉर्शन। Harmonic distortion या एम्पलीट्यूड डिस्टॉर्शन के कारण जो सिग्नल मिलता है हमें, यानी कि जो आपका Power amplifier है उसका जो आउटपुट सिग्नल होता है वो एग्जैक्टली वही नहीं होता है जो कि हम उसके इनपुट पर लगाते हैं, क्योंकि आउटपुट जो मिलता है हमें Power amplifier का वो ऑलरेडी डिस्टॉर्टेड होता है। चाहे आप क्लास ए Power amplifier की बात करें, क्लास बी, क्लास सी या किसी और क्लास की बात करें, तो इन सभी में जो आउटपुट सिग्नल मिलता है एक तो वो डिस्टॉर्टेड होता ही है, और दूसरा कि उनकी जो शेप है डिस्टॉर्शन के अलावा वो भी एग्जैक्टली सेम नहीं होती है। और उन उसके पीछे का कारण क्या है तो वो थोड़ा सा हम डिस्कस करते हैं और फिर देखते हैं कि Harmonic distortion क्या है और उसकी मैथमेटिकल एनालिसिस क्या है वो देखते हैं। तो मैं इसको थोड़ा सा यहाँ समझाने की कोशिश करता हूँ, आपको समझ आ जाना चाहिए I hope. तो Harmonic distortion को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि जो ट्रांजिस्टर है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो ये मैंने बनाया आपके सामने आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स। ये है आपका करंट आईसी, ये है आपका वोल्टेज वीसीई लिखिए या वीसीसी लिखिए। तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स होती है वो इस तरह से आती है, है ना। यहाँ से ज़ीरो से शुरू कीजिए, ये ज़ीरो ही मान लीजिए आप, ये ज़ीरो से इस तरह से आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स आती है। क्या ये लीनियर है? ये लीनियर नहीं है, ये है नॉन लीनियर। अगर ये नॉन लीनियर है तो लोड लाइन जब हम ड्रॉ करते हैं तो लोड लाइन का एक्टिव रीजन जो होगा वहाँ पर ये आपको मिलता है क्यू पॉइंट। देखिए क्यू पॉइंट का कॉन्सेप्ट आपको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये पूरे Power amplifier में जब जब आप पढ़ोगे क्यू पॉइंट ही सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो आपको समझना है। अब जब आप सिग्नल लगाते हैं, है ना, तो मान लीजिए आप सिग्नल लगा रहे हैं इस क्यू पॉइंट के करस्पॉन्डिंग यहाँ, तो ये आपका सिग्नल हो गया और इसका आउटपुट क्या होगा, तो आउटपुट आपको यहाँ इस तरह से मिलता है। क्योंकि ये जो क्यू पॉइंट है इसका वेरिएशन जो है वो लीनियर नहीं होगा। अगर मैं एक ग्राफ ये ले रहा हूँ और मैं दूसरा ग्राफ जो है आ, जो है यहाँ लेता हूँ सपोज इस जगह, ये आपके पास दो ग्राफ हो गए। अगर क्यू पॉइंट मैं इस रीजन में लेता हूँ, ये वाला रीजन, या क्यू पॉइंट मैं इस रीजन में लेता हूँ, या क्यू पॉइंट इस रीजन इस रीजन में लेता हूँ, तो जो वेरिएशन है ग्राफ का वो अलग अलग है हर पॉइंट पर। तो इसलिए जो आउटपुट आपको मिलेगा, इसका जो वेरिएशन आउटपुट मिलेगा वो आपको जो इसकी शेप देगा, चाहे आप यहाँ देख लीजिए करंट के वोल्टेज के फॉर्म में, तो वो सेम नहीं होगा, है ना। तो वो आपको क्या मिलेगा, थोड़ा सा चेंज होते हुए मिलेगा। सपोज कि आपकी यहाँ तो आपको इतना क्लियर समझ नहीं आएगा, मान लीजिए ये आपका इनपुट है और जो आपको आउटपुट मिल रहा है, हो सकता है कि वो इसकी शेप का नहीं हो और उसकी शेप एग्जैक्टली ऐसी नहीं हो कि थोड़ी सी चेंज आए और वो कुछ इस तरह का मिल जाए, जिसका कि ये विड्थ जो है, ये विड्थ ये सेम नहीं हो, है ना। यानी कि जो टाइम पीरियड है यहाँ से यहाँ तक का दोनों का, वो सेम नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका जो क्यू पॉइंट है वो <clears throat> शिफ्ट होते हुए मिलेगा, क्योंकि नॉन लीनियरिटी है। अगर मैं इसको लीनियर कॉन्सेप्ट में समझाऊँ तो ये आपका ये लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स है। सपोज अगर ये लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स है तो जितना सिग्नल आप यहाँ लगाओगे इसके इनपुट पर, है ना, ये आप लोड लाइन बना लीजिए, ये क्यू पॉइंट लगा लीजिए। अब आप इस इस लाइन के ऊपर, ये इस लाइन के करस्पॉन्डिंग, इस लाइन के करस्पॉन्डिंग आप कोई भी सिग्नल लगाइए, वो आपको लीनियरली ही जो है आपको, अगर ये ये सिग्नल है तो इसका जो सिग्नल का वेरिएशन है वो सेम मिलेगा, एग्जैक्टली सेम मिलेगा, क्योंकि ये लीनियर कॉन्सेप्ट है, है ना। जबकि अगर ये नॉन लीनियर होता, नॉन लीनियर यानी कि ये ग्राफ ऐसा नहीं हो कि अगर ऐसा है तो वेरिएशन जो आपको मिलेंगे वो लीनियर नहीं मिलेंगे, वो वेरिएशन कैसे मिलेंगे, वो आपको नॉन लीनियर मिलेंगे। तो जो एक्चुअल शेप होगी जो इनपुट सिग्नल की, वो आउटपुट में आपको वैसी ही नहीं मिलेगी, उसमें आपको चेंजेस मिलेंगे, है ना। तो वो जो चेंजेस हैं आपके, उसी को हम कहते हैं हार्मोनिक्स या Harmonic distortion. तो ये आपका आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक हो गया। इसके करस्पॉन्डिंग आपने जो सिग्नल का वेरिएशन देखना है वो आपको यहाँ से ज़्यादा क्लियर दिखेगा। अगर ये सिग्नल है आपका <coughs> तो यहाँ जो वेरिएशन आपको मिलेगा वो इसके बराबर नहीं मिलेगा। देखो ये जो विड्थ है सपोज, और ये जो विड्थ है, क्या ये सेम होगी? नहीं, क्योंकि यहाँ देखो वेरिएशन इतने से स्लोप में आ रहा है। अगर यही लीनियर होता, ये वाला पोर्शन मैं लेता हूँ और मैं कलर चेंज करके बताता हूँ आपको, सपोज ये कलर लेके, अगर ये लीनियर ग्राफ है, है ना, यहाँ यहाँ दिखाता हूँ आपको, ये लीनियर ग्राफ है और जितनी स्पेसिंग यहाँ होगी लाइन की उतनी स्पेसिंग यहाँ होगी, यानी कि ये विड्थ और ये विड्थ सेम होती अगर ये आप स्ट्रेट लाइन में इसको देखते, लेकिन क्योंकि ये वेरिएशन आप कैसा है, ऐसा स्लोप लिए हुए है, तो जो विड्थ ये है क्या वो ये विड्थ होगी? नहीं, ये ज़्यादा होगी एज़ कंपेयर टू दिस. इसलिए जो सिग्नल आपको मिलेगा यहाँ, ये सिग्नल, इसके कंपैरिजन में ये सिग्नल क्या होगा, थोड़ा सा मॉडिफाइड होगा, चेंज होते हुए आपको दिखेगा। इसको यूँ समझ लो ना कि एक मिरर है आपके पास और <clears throat> वो जो आपका मिरर है, सपोज यहाँ कोई मिरर है और इस मिरर में कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से सर्किल है, सर्किल ऑब्जेक्ट है और इस मिरर में आप देख रहे हैं और देखने पर वो आपको ओवल शेप में दिखे, सर्किल नहीं दिखे, तो हम क्या कहेंगे, इसकी इमेज जो बन रही है यहाँ पर वो कैसी है, डिस्टॉर्टेड हो गई एक तरह से। डिस्टॉर्टेड है वो डिपेंड करता है कि मिरर किस प्रकार का, क्या कॉन्वेक्स है, कॉनकेव है या किसी दूसरी प्रकार का इस डिफेक्ट्स इसके अंदर, जो जो शेप मिलेगी वो थोड़ी सी आपको चेंज होती हुई मिलेगी। तो जो चेंज है वही इसका डिस्टॉर्शन कहलाएगा इन केस ऑफ, अगर मैं बात करूँ Power amplifiers के केस में। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो आपके ट्रांजिस्टर्स होते हैं वो लीनियर डिवाइस नहीं होती है। ट्रांजिस्टर जो है वो नॉन लीनियर डिवाइस होती है, क्योंकि वो ओम के नियम का पालन नहीं करती और उनके वेरिएशन कैसे आते हैं, नॉन लीनियर आते हैं। तो इसलिए आउटपुट जो मिलता है वो भी हमें इनपुट के करस्पॉन्डिंग एग्जैक्टली सेम वही मिलता है, आपको चेंजेस उसमें मिलेंगे। तो ये आपका harmonic distortion कहलाएगा। आप चाहें तो ये लैंग्वेज जो आपको दे रखी है वो आप पढ़िए, इसमें आपको काफ़ी आइडिया लग जाएगा। हम बात करते हैं सीधा मैथमेटिकल टर्म से। तो मान लीजिए कोई सिग्नल आपने अप्लाई किया है और वो है आपका इक्वेशन नंबर वन से V S equal to V M sine omega T. यानी कि देखिए जनरली सिग्नल जो होता है वो साइन वेव्स होते हैं और आपको पता होना चाहिए कि जब कोई कोई भी सिग्नल जो होता है, साइन वेव हो या कोई भी, वो कई सारे सिग्नल से मिलके बना होता है। तो एक ऑन एन एवरेज सिग्नल जो मानते हैं वो साइन वेव मानते हैं और इसका जो पीक वैल्यू होगी वो हो जाएगी आपकी वी एम, और जो वेरिएशन है वी एम का वो है साइन की फॉर्म में, तो आपका सिग्नल जो है वो है V M sine omega T. ये तो था आपका इनपुट। अब आउटपुट जो है वो देखते हैं। तो आउटपुट जो करंट आपको मिलेगी उसके अंदर ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी जो आपकी ओमेगा टी है वो तो मिलेगी ही, साथ में एक डीसी करंट और मिलेगी आई नॉट. अब ये आई नॉट का कॉन्सेप्ट क्या है, तो ये एक सिंपल सा लॉजिक है कि जब आप amplifier यूज़ लेते हैं तो उसमें आप लगाते हैं डीसी पावर सप्लाई, वीडीसी का हो, वीसीसी का हो, और यहाँ से आप लगाते हैं इनपुट सिग्नल और यहाँ पर आपको मिलता है आउटपुट सिग्नल। तो आउटपुट सिग्नल के अंदर ये जो डीसी है ये आएगी ही आएगी। हमने ये कहा था कि कोई भी लार्ज सिग्नल amplifier हो या स्मॉल सिग्नल amplifier हो, वह क्या करता है, इस इनपुट सिग्नल के अकॉर्डिंग इस डीसी वोल्टेज को कन्वर्ट करता है एसी सिग्नल के रूप में, एम्पलीफाइड वे में। तो इसलिए डीसी तो इस सिग्नल में आपको मिलेगी ही मिलेगी। इसलिए हमारा जो ये टर्म आ रही है आई नॉट, ये डीसी करंट को शो करेगी और ये आपका I one जो है एम्पलीफाइड सिग्नल है, I one जो है आपका एम्पलीफाइड सिग्नल है और साइन ओमेगा टी इसका ओरिजिनल पोर्शन हो जाएगा, I one amplified, I naught जो है वो डीसी। अब ये जो टर्म आ रही है आगे सेकेंड हार्मोनिक्स, थर्ड हार्मोनिक्स, ये जो है समझने वाली चीज़ें हैं। देखिए जैसे जैसे हम आउटपुट को देखते हैं, क्योंकि उसमें वेरिएशन आपको मिलते हैं, है ना, वेरिएशन मिलते हैं तो उसमें सारे प्रकार के वेरिएशन हो सकते हैं या होते हैं। तो उन वेरिएशंस को हम लिखते हैं हार्मोनिक्स के रूप में। हार्मोनिक्स का मतलब होता है कि मल्टीपल के रूप में वो आएगा यहाँ पर ओमेगा टी के मल्टीपल के अंदर, तो यहाँ ओमेगा टी आएगा, यहाँ two omega T, three omega T, इस तरह से आपको सिग्नल्स जो है आउटपुट में इनके मिलते हैं। और ये हमेशा रहेंगे क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि जो आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कैसी है, वो नॉन लीनियर है। अगर लीनियर होती ना तो ये वाली टर्म नहीं आती, ये वाली टर्म नहीं आती, सिंपल सी है आपकी ये वाली टर्म ही आपको आती हुई मिलती और साथ में कुछ डीसी ज़रूर आएगा। ओके, तो जो ये नॉन लीनियरिटी है इसकी वजह से ही सारा का सारा harmonic distortion का कॉन्सेप्ट आपको मिलता है, क्योंकि क्यू पॉइंट जो है वो हमेशा आपको शिफ्ट होते हुए मिलता है। मान लीजिए आपकी लोड लाइन यहाँ पर है, है ना, हो सकता है आपकी लोड लाइन जो है कुछ इस तरह से हो, तो आपका क्यू पॉइंट शिफ्ट हो गया, यहाँ था पहले या यहाँ आ गया अब, तो यहाँ होगा तो अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होगी, यहाँ होगा तो अलग होगी, है ना, यहाँ होगा अगर ये तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स अलग होगी। तो आपको ये सारी चीज़ें क्यू पॉइंट पे भी डिपेंड करती है और साथ में नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स उस पर डिपेंड करती है। तो आपको इसलिए आउटपुट करंट को हमेशा मैथमेटिकली लिखेंगे तो इस प्रकार से ही लिखा जाएगा, वो डीसी टर्म आएगी और साथ में ओमेगा टी, टू ओमेगा टी इस तरह से इसके हार्मोनिक्स आते हैं। तो जहाँ पर इक्वेशन टू के अंदर जो I one है वो पीक वैल्यू है फर्स्ट harmonic distortion की, आई टू है सेकंड harmonic distortion, और इस प्रकार से कई सारे harmonic distortion आपको मिलते हैं। अगर ये harmonic distortion कम हो जाए तो हमारा Power amplifier ज़्यादा अच्छा कहलाएगा। तो हम ये देखते हैं कि harmonic distortion जो है यहाँ पर उसको डिफाइन करने का एक तरीका है कि हम निकालते हैं distortion due to second harmonic. तो सेकंड हार्मोनिक से जो डिस्टॉर्शन आपको मिल रहा है वो है D two equal to I two upon I one. I two second harmonic distortion with respect to first harmonic, I three divide by I one, यानी कि थर्ड के रिस्पेक्ट, फर्स्ट के रिस्पेक्ट में थर्ड harmonic distortion कितना है वो डी थ्री हो गया। तो इस तरह से डिस्टॉर्शन हम निकालते हैं। अगर ये डी टू डी थ्री ये वैल्यू आपको कम मिलती है तो हार्मोनिक्स कम मिलेंगे, यानी ये कह सकते हैं कि जो आपका डिस्टॉर्शन है वो कम है। लेकिन ये डिस्टॉर्शन आपको हमेशा मिलेंगे ही मिलेंगे, चाहे वो कम हो या ज़्यादा हो, ये चीज़ हमेशा याद रखनी है आपको। फिर हम टोटल डिस्टॉर्शन निकाल लेते हैं इनका, तो ये हो जाएगा D two square plus D T D three, यानी कि सबका जो है हमने एक ज्योमेट्रिकल मीन ले लिया है, है ना, या क्या, क्या कह सकते हैं इसको, टोटल डिस्टॉर्शन निकालने का तरीका है कि सबको स्क्वायर करके ऐड करके और उसका एवरेज लिया, उसका स्क्वायर रूट लिया है। ओके, इक्वेशन थ्री आपको इस तरह से मिलेगी। तो आपका जो पावर कंजम्पशन है इन हार्मोनिक्स के कारण वो कितना होता है, अगर ये डिस्टॉर्शन रहता है तो आउटपुट जो पावर होगी उसमें इन जो डिस्टॉर्शन या जो हार्मोनिक्स है उसके कारण कितना पावर लॉसेज होते हैं वो हम देख लेते हैं। तो पी वन जो है आपका वो हो जाएगा I one square R C upon two, क्योंकि देखो जो पावर है वो क्या होती है आई स्क्वायर are, और उसमें भी हम डिवाइड बाई टू लेते हैं तो वो पीक वैल्यू हो जाएगी। ओके, तो पी टू पी थ्री इस तरह से हम सारी जो है वो पावर जो है वो निकाल लेते हैं और फिर उसके आगे हम क्या करते हैं इन सब पावर का टोटल पावर निकालते हैं। तो टोटल पावर जो है सबको ऐड करोगे तो R C by two common आ जाएगा बाहर, अंदर ब्रैकेट वाले टर्म सी आएगी। और फिर हम क्या करते हैं इन सब में से I one square common लेते हैं तो ये डिवाइड में जाएगा हर एक के साथ में, तो I two upon I one का whole square, I three upon I one का, तो ये डिस्टॉर्शन आपको मिल जाएंगे। डी टू डी थ्री इन सबको ऐड कर दिया हमने, तो जो सारी टोटल करके आप लिखोगे तो D two square plus D three square इन सबको डी स्क्वायर की फॉर्म में हमने लिखा है। तो, तो जो टोटल पावर है वो one plus D square into P one, जहाँ पर डी क्या है, डी है आपका टोटल डिस्टॉर्शन। अब ये टोटल डिस्टॉर्शन <clears throat> जो होगा, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए डी जीरो है, डी जीरो है तो आपका पी इक्वल टू क्या हो जाएगा पी वन, यानी कि आपको जो डिस्टॉर्शन मिलेगा वो क्या मिलेगा ज़ीरो, या कहें कि इसमें जो आउटपुट सिग्नल मिलेगा उसमें किसी प्रकार का कोई लॉसेज आपको नहीं मिलेंगे। लेकिन क्योंकि डिस्टॉर्शन रहता है तो लॉसेज रहेंगे। तो इक्वेशन जो फोर है आपकी P equal to one plus D square into P one, इसके अंदर डी की वैल्यू हम डिसाइड करें थोड़ी देर के लिए। हम मान लेते हैं कि टोटल डिस्टॉर्शन कितना है टेन परसेंट। इसका ये मतलब हुआ कि इनपुट में जो सिग्नल लग रहा है उसका दस परसेंट जो है सिग्नल आपको डिस्टॉर्टेड मिल रहा है।
तो डी की वैल्यू आपने टेन परसेंट रखी या पॉइंटों में लिखे तो point one, ten percent upon hundred point one. तो डी की जगह पॉइंट वन रखा, इसका स्क्वायर किया, ऐड किया और सॉल्व किया तो ये आएगा one point zero one P one. तो परसेंटेज इंक्रीज इन पावर वो कितनी आई, one point zero one P one minus P one divide by P one into hundred percent, तो वन परसेंट। इसका ये मतलब हुआ कि अगर डिस्टॉर्शन दस परसेंट है तो जो आउटपुट पावर होगी वो कितनी बढ़ जाएगी, एक परसेंट। अब ये एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट रिजल्ट निकल के आ रहा है कि डिस्टॉर्शन से आउटपुट पावर बढ़ रही है। ये जो रिजल्ट आपके सामने है P equal to one plus D square P one, इससे एक हमने एक एग्जाम्पल से सॉल्व किया। तो दस परसेंट डिस्टॉर्शन अगर कहीं आ रहा है तो आउटपुट पावर कितनी बढ़ रही है, वन परसेंट। अब ये हमारा एक जो रिक्वायरमेंट है कि हम एक ऐसा Power amplifier चाहते हैं जिसका कि आउटपुट जो है वो क्या हो, अधिक हो, यानी कि आउटपुट में आपको पावर जो है वो क्या मिले, अधिक मिले। तो आउटपुट में पावर अधिक मिलने का जो, जो हमारा एक रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करता है डिस्टॉर्शन। तो डिस्टॉर्शन बढ़ाओ, आप टेन परसेंट की जगह ट्वेंटी परसेंट डिस्टॉर्शन कर लो। तो डिस्टॉर्शन करने से पावर तो बढ़ रही है लेकिन ओरिजिनल सिग्नल जो है वो हमारा मॉडिफाई हो रहा है। इसको दूर करने के और कई मेथड है जो कि आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, लेकिन आपको बस यहाँ इतना समझ लेना है कि जितना ज़्यादा सिग्नल डिस्टॉर्टेड होगा उतना ही आउटपुट में पावर मिलेगी as per this equation number four. Okay, अब आप देखेंगे अगले क्लासेस में, क्लास ए आपने पढ़ा है और देखो डिस्टॉर्शन जितना ज़्यादा होगा एफिशिएंसी उतनी ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि एफिशिएंसी का डायरेक्ट रिलेशन है कि आउटपुट में कितनी डीसी पावर एसी पावर में कन्वर्ट हो रही है। ओके, तो पावर बढ़ेगी तो उसका जो सीधा सीधा जो रिलेशन है वो डिस्टॉर्शन से है। ये चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो आपने ये देखा कि एक तो है आपका क्लास ए amplifier, एक है बी amplifier, एक सी amplifier. फिर हम देखेंगे बी के अंदर भी पुश पुल Power amplifier है और फिर सी Power amplifier है। ए में भी पुश पुल है लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट आपका क्लास बी में पुश पुल Power amplifier है। तो क्लास बी के अंदर जो पुश पुल Power amplifier है आपका, वो एक अच्छा तरीका है डिस्टॉर्शन को कम करने का। लेकिन पुश पुल कनेक्शन करने से आउटपुट पावर में कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं आएगा, आपको जो है डिस्टॉर्शन वो वहाँ पर कम होते हुए मिलते हैं। तो ये कुछ मेथड है जो आपके कोर्स में एक सिंपल सा जो class B push pull power amplifier दे रखा है, उससे डिस्टॉर्शन जो है आपके थोड़े से कम हो जाते हैं। और वो भी कोई ज़्यादा विशेष कम नहीं होता है, बस आपकी ड्यू डी टू टर्म जो है वो हट जाएगी, D three D four five इस तरह से, या यूँ कहें कि इवन टर्म्स हट जाएगी तो आपको डी थ्री डी फाइव और ये सब मिलेंगे।
तो फिर भी इफेक्टिवली थोड़ा सा डिस्टॉर्शन कम हो जाता है और डिस्टॉर्शन कम होने से सिग्नल जो है आपको वैसा ही मिलेगा, पावर में कोई चेंज नहीं आएगा। तो ये कोई मेथड है जो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। फ़िलहाल इतना ही। इसमें अगर कोई आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं मैसेज के अंदर या आप क्लास में पूछ सकते हैं।